तो फाइनली मेरा इंतज़ार ख़त्म हुआ और छः महीने के बाद शिप पे जाने की मेरी कॉल आ गई है। और शिप पे जाने से सबसे पहले कंपनी की रिक्वायरमेंट है कि मैं अपना Medical Test कंप्लीट करूं और उसके लिए कंपनी ने स्पेशल डेसिग्नेटेड डॉक्टर को ही बोला है मेडिकल चेकअप कराने के लिए। तो उसके लिए मुझे कोलकाता जाना पड़ रहा है। और एक बात बहुत बहुत अच्छी है कि कंपनी ने मेरे सारे अरेंजमेंट्स कर दिए हैं। मेरे घर से कोलकाता जाने के लिए फ़्लाइट की आने जाने की टिकट्स हो चुकी है और होटल का भी arrangement हो गया है। और एक चीज़ इसमें जो कि बाकी कंपनी से अलग है, इसमें यह है कि कंपनी ने मुझे घर से एयरपोर्ट जाने की भी कैब की फैसिलिटी दी है।
जैसा कि आप देख सकते हैं, कंपनी द्वारा अरेंज किया गया ये कैब समय से एक घंटे पहले ही मेरे घर के सामने आकर खड़ा हो गया है।
और वापस एयरपोर्ट से घर पहुंचाने की भी सुविधा इसमें है। तो इसलिए कहा जाता है कि जब भी आप किसी merchant navy ज्वाइन करें तो ऐसे कॉलेज से अपना कोर्स करें जो कि आपको हंड्रेड परसेंट स्पॉन्सरशिप देती है, अच्छे कॉलेज में आपका कॉलेज से आपका अच्छे कंपनी में आपका प्लेसमेंट हो जाए, तो ये एक फ़ायदा होती है अच्छे कंपनी में ज्वाइन करने की। और मुझे एयरपोर्ट छोड़ने के लिए मेरे प्रिय दोस्त डॉक्टर चंदन साथ में जा रहे हैं। हम लोग पिछले पंद्रह सालों से हम दोस्त हैं, हमने स्कूलिंग भी साथ में की, उसके बाद इन्होंने मेडिकल फील्ड चुना और मैंने इंजीनियरिंग फील्ड चुना।
अब मैं सिक्योरिटी क्लियरेंस की तरफ बढ़ रहा हूँ। भीड़ ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे सबकी निगाहें रसिया और यूक्रेन की वार के बीच में लगी है। टीवी पे सब देख रहे हैं खड़े होकर।
तो फ्लाइट बोर्ड करने का समय आ गया है। अब हम कोलकाता एयरपोर्ट पे पहुंच गए हैं। कोलकाता और कोलकाता के एयरपोर्ट से मेरा पुराना नाता रहा है। मैंने अपने चार साल की डिग्री बीटेक कोर्स यहीं से किया है और कोलकाता एयरपोर्ट से मैंने अपने कॉलेज का इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग कंप्लीट किया था। तो ये रहा कोलकाता का एयरपोर्ट, बाहर का सीन है।
और ये आ गई मेरी कैब, ये भी कंपनी के द्वारा ही अरेंज किया गया है। होटल करीब दस किलोमीटर की दूरी पे है, हमें अप्रॉक्स पैंतालीस मिनट्स लगेगा जाने में। ये इको पार्क के सामने का वैक्स म्यूजियम है। हम अक्सर इको पार्क आया करते थे अपने दोस्तों के बर्थडे सेलिब्रेशन में। ये है कोलकाता का फेमस विश्व बांग्ला गेट जो न्यू टाउन में स्थित है।
तो अब हम पहुंच गए हैं अपने होटल में।
तो अब मैं पहुंच गया अपने रूम में और देखते हैं रूम कैसा है। तो ये रहा रूम का टूर। ये रहा छोटा सा फ्रिज और ऊपर में रखा गया है चाय कॉफ़ी बनाने के लिए केतली है, दूध के पैकेट्स हैं, टी है, कॉफ़ी है।
सो, सुबह के साढ़े आठ हो रहे हैं और मैं नहा धोकर तैयार हो गया हूँ और दस बजे की मेडिकल्स है मेरी, तो मैं निकल रहा हूँ। ब्रेकफास्ट मैंने नहीं किया है क्योंकि मेडिकल्स में कुछ टेस्ट होते हैं, उसके लिए आपको खाली पेट रहना होता है। तो मैंने अपना ब्रेकफास्ट पैक करा लिया है अपने बैग में और मेडिकल्स के बाद ही खा लूँगा। और ये होटल के बाहर का नज़ारा आप देख सकते हैं, कोलकाता का सॉल्ट लेक सिटी है ये। इसके जस्ट बगल में ही मेरा कॉलेज है जहाँ से मैंने अपना बीटेक किया था। तो अभी के लिए बाय बोलते हैं इस रूम को और चलते हैं अपने मेडिकल के लिए।
अब होटल से चेकआउट करके मेडिकल के लिए निकलना होगा। कैब सामने खड़ी है होटल के और सात बजे से ही ड्राइवर वेट कर रहा है। सुबह से ही यहाँ पे हल्की बारिश हो रही है। और ये रहा कोलकाता की शान I T C royal Bengal.
ये है कोलकाता का साइंस सिटी। तो मैं समय से पंद्रह मिनट पहले ही अपने क्लिनिक पे पहुंच गया हूँ।
तो गाइस मेरा मेडिकल कंप्लीट हो गया है और इसकी अपडेट मैं आपको बताऊँगा मेडिकल में क्या क्या हुआ। तो सबसे पहले वहाँ पहुँचने के बाद मुझसे तो फॉर्म फिलअप कराया गया, जो भी यूजुअल प्रोसीजर होता है। उसके बाद मेरे ब्लड सैंपल लिए गए, यूरिन के सैंपल लिए गए, फिर मेरे को ई सी जी के लिए भेजा गया। उसको होने के बाद एब्डोमेन का अल्ट्रासाउंड हुआ, फिर एक्सरे हुआ और बस मेनली यही कुछ चार पांच टेस्ट हुए थे और कुछ नहीं था। और बाकी हाइट वेट ये सब उन्होंने चेक किया। और उसके बाद मेरे कंपनी का एक रिक्वायरमेंट था कि हेपेटाइटिस ए का वैक्सीनेशन होना चाहिए था, तो उसके लिए मैंने वहाँ वहीं से वैक्सीनेशन ले लिया। और एक इशू ये हुआ कि डॉक्टर ने बोला कि वो रिपोर्ट चार बजे के बाद देगा, बट मेरा फ़्लाइट था वो छः बजे की फ़्लाइट थी। तो मैंने उनसे बोला पहले करने को, बट ये पॉसिबल नहीं था। तो मैंने उनसे बोला कि मेरे डॉक्यूमेंट्स है वो मेरे घर पे ही कुरियर कर दिया जाए, तो डॉक्टर इसके लिए एग्री हो गई और मेरी कंपनी भी इसके लिए एग्री हो गई। तो पूरा प्रोसेस बहुत स्मूथ चला था। मुझे almost thirty to forty five minutes लगे थे सारे सैम्पल्स देने में और टेस्ट देने में। फिर मैं दो घंटे वहाँ पे वेट किया उनका उनके रिस्पॉन्स। और जैसे मुझे सिचुएशन पता चला कि मेरा जो रिपोर्ट आने में है वो लेट होगा, मैंने डॉक्टर से बात किया और वहाँ से तुरंत एयरपोर्ट के लिए निकल गया। और दो बजे एयरपोर्ट में पहुँच कर अभी यहाँ पे वेटिंग कर रहा हूँ। और शाम को छः बजे की फ़्लाइट है तो लेट तो होगी ही, चार घंटे तक वेट करना पड़ेगा। मैंने अपना मेडिकल कोलकाता के ओशियनाइट मेडिकल सर्विस से कराया है। इनका प्रोसेस बहुत ही स्मूथ है, सारे स्टाफ और डॉक्टर बहुत ही फ्रेंडली है और एक घंटे के अंदर में सारा सैम्पल कलेक्शन ये सब चीज़ हो गया। और रिपोर्ट साढ़े चार बजे के बाद मिलती है, तो आपको शाम तक वेट करना पड़ेगा यहाँ पे अगर आप आते हैं। तो अगर आप भी अपने ज्वाइनिंग के पहले या अपने कोर्स से पहले मेडिकल करना चाहते हैं और कोलकाता में है या इसके आसपास के एरिया में है, तो ये अच्छा ऑप्शन है, आप यहाँ पे आकर अपना मेडिकल करा सकते हैं। बहुत सही जगह है ये। ये देखते हैं कोलकाता एयरपोर्ट में क्या क्या है और बहुत ही सुंदर जगह है, एकदम बिल्कुल साफ़ सुथरा क्लीन, बहुत ही अच्छी लाइटिंग है यहाँ पे। तो घूमते हैं।
इन सब के साथ कुछ छोटे छोटे जो टेस्ट हुए थे उनके भी आपको बता देता हूँ। एक था ऑडियोमेट्री टेस्ट, जिसमें ये चेक किया जाता है कि आपके कान के सुनने की क्षमता कैसी है। आपके कान में एक ईयरफोन लगा दिया जाएगा जिसमें कुछ बीप साउंड्स आएंगे और जब जब आप उस साउंड को सुनेंगे तब आपको एक हाथ में रिमोट रहेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। तो इसके अकॉर्डिंग आपके सारे डाटा रिकॉर्ड हो जाएंगे, आप किस फ्रीक्वेंसी को साउंड को सुन पा रहे हैं, किस फ्रीक्वेंसी के साउंड को नहीं सुन पा रहे हैं। और दूसरा था आई टेस्ट हुआ था, ये तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है।
फिर किसी किसी कंपनी के कुछ साइकोमेट्रिक टेस्ट भी होते हैं जिसमें बहुत सारे पेजेस होते हैं, उसमें आपको भरना होता है। मेरे कंपनी का एक special general health questionnaire था जिसमें मुझसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो क्वेश्चंस बेसिकली ये था कि क्या आप स्मोकिंग करते हैं, ड्रिंकिंग करते हैं, अगर करते हैं तो आप कितना लिमिट है आपका, आपने छोड़ा है तो कब छोड़ा है, और कुछ मेडिकल हिस्ट्री थी जैसे कि क्या आपको बी पी है, क्या आपको डायबिटीज़ है, यानी पास्ट सर्जरी क्या हुआ है, या कोई आपको स्किन प्रॉब्लम रहा है, या फिर कुछ ये क्वेश्चन थे कि क्या आप मशीन के साथ काम करते हैं तो काम करने के बाद क्या आपके हाथों में वाइब्रेशंस रहता है। तो उस तरह कुछ क्वेश्चंस थे जो मेडिकल से ही रिलेटेड थे। एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो Medical Test होते हैं वो वेरी कर सकते हैं, ज्वाइनिंग के पहले का या आप कोर्स स्टार्ट होने के पहले का मेडिकल करा रहे हैं। तो जो मेन जो हर टेस्ट में कॉमन होती है वो है ई सी जी, यू एस जी, आपका blood test, urine test, eye test और एक्सरे। ये जो छः टेस्ट मैंने बताए हैं ये सारे में कॉमन रहेंगी। मैंने अपना Medical Test तीन बार दिया है। पहले तो मैंने अपना Medical Test ग्रेट ईस्टर्न में एडमिशन से पहले दिया था, बट उसमें मैंने अपना एडमिशन कराया नहीं था। वहाँ पे मेरा फ़ीस लगा था साढ़े चार हज़ार रुपये। और जब मैंने समुद्र में एडमिशन लिया था तो उस टाइम मुझे फिर से मेडिकल कराना पड़ा था, क्योंकि कॉलेज ने उस डॉक्टर को अप्रूव नहीं किया था, उन्हें दूसरे डेसिग्नेटेड डॉक्टर से ही चाहिए था। तो वहाँ पे मेरे जो कुछ एक्स्ट्रा टेस्ट हुए थे वो एक एको टेस्ट था जो कि वहाँ पे हुआ था। वहाँ पे मुझे जो कॉस्ट लगा था वो साढ़े छः हज़ार का लगा था। और जो टेस्ट मैंने अभी कराया है जो कंपनी के ज्वाइनिंग के पहले का है, तो उसके सारे पेमेंट तो कंपनी ने कराया था, उसके सारे टेस्ट के डिटेल्स मैंने आपको बता ही दिए हैं। इसके अलावा भी कुछ टेस्ट होते हैं जो कि किसी किसी कॉलेज या किसी किसी कंपनी में होते हैं। एक तो मैंने सुना है टी एम टी का, जो ट्रेडमिल टेस्ट, जिसमें आपके हार्ट का फंक्शन चेक किया जाता है जब आप कोई इंटेंस वर्क कर रहे हैं तो। दूसरा टेस्ट स्टूल टेस्ट भी मैंने सुना है कहीं कहीं पे ये होता है। कुछ और क्वेश्चंस हैं मेडिकल के रिगार्डिंग जो लोगों की होती है कि क्या जिनके फ्लैट फुट है या नॉक नहीं है, क्या वो merchant navy ज्वाइन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो मैं फ्रैंकली बोलूँ तो इन सब के टेस्ट जब हुए ही नहीं है, जब वो टेस्ट ही नहीं कर करते हैं तो ऑफकोर्स आप ये ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा सवाल था कि क्या हम टैटू के साथ ज्वाइन कर सकते हैं कर सकते हैं तो ऑफकोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं। कहीं ये कहीं कहीं भी ये मेंशन नहीं है टैटू होना चाहिए नहीं होना चाहिए। तो जो चीज़ मेंशन नहीं है या जो चीज़ जिस चीज़ की टेस्ट नहीं होती है तो ऑफकोर्स वो कोई कंसर्न की बात नहीं है।
I hope कि आपको मेडिकल्स की सारी जानकारी मिल गई होगी। और अगर आपके पास अभी भी कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। ये एयरपोर्ट पे लगे कुछ कल्चरल डेमोन्स्ट्रेशंस हैं जो बहुत सुंदर दिख रहे हैं, आप ये देख कर एंजॉय कर सकते हैं।
अब समय हो गया है पटना की फ़्लाइट बोर्ड करने की और हम बस की तरफ बढ़ रहे हैं। हमारा प्लेन कहीं दूर पे लगा हुआ है। तो चलिए अब वीडियो को यहीं पे अंत करते हैं। और अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपना कमेंट ज़रूर करें।